Hello friends, Amarnath yatra 1 जुलाई 2023 से शुरू हो रही है। पहली बार बासठ दिन की इस यात्रा में रिकॉर्ड श्रद्धालुओं के पहुंचने की उम्मीद है। जम्मू कश्मीर सरकार द्वारा यात्रा की तैयारियों को अंतिम रूप दिया जा रहा है। यात्रियों की सुरक्षा सहित अन्य बुनियादी जरूरतों के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। हम आपको बता दें कि amarnath yatra 2023 के लिए हेलीकॉप्टर की ऑनलाइन बुकिंग सेवा शुरू हो गई है। हेलीकॉप्टर टिकट की बुकिंग श्री अमरनाथ श्राइन बोर्ड की आधिकारिक वेबसाइट के जरिए ऑनलाइन की जा रही है। इस वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। साथ ही श्राइन बोर्ड द्वारा अधिकृत एजेंट के माध्यम से भी बुकिंग कराई जा सकती है। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि amarnath yatra helicopter सेवा के लिए ऑनलाइन बुकिंग कैसे कराएं, बुकिंग करते समय किन बातों का ध्यान रखें और हेलीकॉप्टर सेवा का किराया कितना है। आप वीडियो के अंत तक हमारे साथ बने रहिएगा। वीडियो को लाइक और शेयर करें तथा चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। धन्यवाद। amarnath यात्रा के दौरान हेलीकॉप्टर की यह सेवा श्रीनगर, बालटाल और पहलगाम से मिलेगी। हेलीकॉप्टर सेवा शुरू होने से बुजुर्ग लोगों को विशेष तौर पर राहत मिलेगी। इसके अलावा जिनके पास समय कम है वो भी इसका लाभ उठा सकते हैं। खुशी की बात यह है कि इस बार अमरनाथ श्राइन बोर्ड ने हेलीकॉप्टर टिकट की दरों में कोई बढ़ोतरी नहीं की है। पिछले साल की दरों पर ही टिकट मिलेंगे। बोर्ड से जुड़े सूत्रों के अनुसार अब तक तीन लाख से अधिक श्रद्धालु अग्रिम पंजीकरण करवा चुके हैं। पहले हम आपको हेलीकॉप्टर बुकिंग प्रक्रिया के बारे में बताते हुए ये बताएंगे कि बुकिंग के दौरान किन बातों का ध्यान रखें और उसके बाद कौन सी कंपनी का हेलीकॉप्टर कहां से सेवाएं देगा और क्या किराया होगा, इसकी जानकारी देंगे। कैसे करें ऑनलाइन बुकिंग? हेली यात्रा टिकट बुक करने की प्रक्रिया के दौरान पहले इन बातों का ध्यान रखें। अपने मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी का उपयोग करके साइन अप करें और मुख्य यात्री प्रोफाइल बनाने के लिए आगे बढ़ें। क्रिएटेड अकाउंट से की गई बुकिंग के लिए मुख्य यात्री स्वयं यात्रियों में से एक होगा। मुख्य यात्री के साथ अधिकतम पांच यात्रियों को सहयात्री के रूप में जोड़ा जा सकता है। फोटो आईडी दस्तावेज फाइल केवल जेपीईजी या जेपीजी फॉर्मेट में होनी चाहिए और इसकी साइज एक एमबी से अधिक नहीं होनी चाहिए। एक बार दर्ज किए गए सहयात्री विवरण को फ्रीज करने के बाद ही सहयात्री विवरण बुकिंग सूची में देखा जा सकेगा। मुख्य यात्री और सहयात्रियों का विवरण एक बार सहेजने जमा करने के बाद संपादित नहीं किया जा सकता है। टिकट बुक करते समय केवल चयनित यात्रियों पर ही विचार किया जाएगा। भुगतान करने की दिशा में आगे बढ़ने से पहले कृपया मार्ग, तिथि और स्लॉट के साथ यात्री सूची की पुष्टि करें।
चूँकि पंचतरणी हेलीपैड से पवित्र गुफा तक और वापसी की यात्रा में काफ़ी समय लगता है, इसलिए आने जाने के लिए हेली यात्रा के बीच उपलब्ध स्लॉट कम से कम छह घंटे के अंतराल के साथ दिखाई देंगे। एक बार टिकट बुक हो जाने के बाद किसी भी परिस्थिति में रिफंड, पुनर्निर्धारण, रद्दीकरण, संपादन के अनुरोध की अनुमति नहीं दी जाएगी। यात्रा के दौरान हेली यात्री को अपनी मूल फोटो आईडी और इस संबंध में अधिकृत डॉक्टर द्वारा हस्ताक्षरित और मुहर लगा हुआ स्वास्थ्य प्रमाण पत्र अनिवार्य रूप से साथ रखना होगा। अनिवार्य स्वास्थ्य प्रमाण पत्र जारी करने के लिए अधिकृत डॉक्टरों की सूची श्राइन बोर्ड की वेबसाइट पर उपलब्ध है। यदि कोई हेली यात्री किसी दिन आखिरी स्लॉट बुक करता है तो उसे मौसम की अनभिज्ञता आदि के कारण पंचतरणी में रुकने की आवश्यकता हो सकती है। आवास व्यवस्था भुगतान के आधार पर पंचतरणी में उपलब्ध है। हेली ऑपरेटर को किसी भी उड़ान के संचालन के लिए निश्चित न्यूनतम संख्या में यात्रियों की आवश्यकता हो सकती है। यात्री को बुक किए गए स्लॉट के समय से कम से कम 30 मिनट पहले रिपोर्ट करना होगा। अधिक जानकारी के लिए अमरनाथ श्राइन बोर्ड की अधिकृत वेबसाइट पर लॉगिन करें। अब आप step by step online booking प्रक्रिया को इस तरह समझ लीजिए। सबसे पहले अमरनाथ श्राइन बोर्ड की वेबसाइट ओपन कर लें। उसमें हेलीकॉप्टर बुकिंग ऑप्शन पर क्लिक कर लें। अपने मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी से रजिस्टर करें। आपके फ़ोन नंबर पर ओटीपी आएगा, उसे फिलअप करें। मुख्य पैसेंजर की प्रोफ़ाइल बनाएँ और को पैसेंजर के नाम भी ऐड करें। अब हेली टिकट बुक करें और टिकट डाउनलोड कर लें। टिकट की सॉफ्ट कॉपी और प्रिंट आउट अपने पास संभाल कर रखें और इस तरह आपका हेलीकॉप्टर से अमरनाथ यात्रा का ऑनलाइन टिकट बुकिंग कंप्लीट हो जाएगा। आइए अब जान लेते हैं कि कहाँ से कितना होगा किराया। अमरनाथ यात्रा के दौरान हेलीकॉप्टर सेवाओं का संचालन अधिकृत प्राइवेट ऑपरेटर्स द्वारा किया जाएगा। श्राइन बोर्ड के अनुसार बालटाल रूट के लिए ग्लोबल वेक्ट्रा हेलीकॉप्टर लिमिटेड व एरो एयरक्राफ्ट प्राइवेट लिमिटेड की सेवाएँ ली जा रही है। इसमें एक तरफ़ के लिए प्रत्येक यात्री से दो हजार आठ सौ रुपये और दोनों तरफ़ के लिए पाँच हजार छह सौ रुपये प्रति व्यक्ति किराया लिया जाएगा। इसी तरह पहलगाम रूट के लिए हेरिटेज एविएशन प्राइवेट लिमिटेड की सेवाएँ ली जा रही है। इसमें एक तरफ के लिए एक यात्री से चार हजार दो सौ रुपये और दोनों तरफ के लिए आठ हजार चार सौ रुपये किराया लिया जाएगा। इसके अलावा श्रीनगर से पवित्र गुफा के लिए ऑपरेटर पवन हंस लिमिटेड की सेवाएँ ली जाएँगी। इसमें श्रीनगर पहलगाम श्रीनगर रूट के लिए दस हजार आठ सौ रुपये और श्रीनगर नीलग्रंथ श्रीनगर रूट के लिए ग्यारह हजार सात सौ रुपये किराया लिया जाएगा। किराए की राशि श्राइन बोर्ड द्वारा अप्रूव की गई है।
तो अब आप भी बनाइए प्रोग्राम, हेलीकॉप्टर सेवा बुक कराइए और अमरनाथ की यात्रा कर ही आइए। हमारे अगले वीडियो में हम आपको अमरनाथ यात्रा के दौरान मार्ग में रुकने और भोजन की व्यवस्थाओं के बारे में बताएंगे। आप हमसे जुड़े रहिएगा। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा कृपया कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स अवश्य करें। वीडियो को लाइक और शेयर करें तथा चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। धन्यवाद।